Hello everyone, welcome to Thalic Chemistry So, आज की वेडियो में हम डिस्कुस करने वाले हैं Hello Elkines और Hello Edines की सारी Important Named Reactions यह है सारी Important Named Reactions जो की बोर्ट इग्जाम से बहुत बार पुछे गई हैं सो स्टार्ट करते हैं First है, Boots Reaction Boots Reaction है इसमें एक Alkyl Helight के reaction हम Sodium के साथ कराते हैं in the presence of dry ether तो हमें Alkynes form होते हैं Reaction देखें एक Alkyl Helight में ले रही हुए आपे CH3Br ठीक है Sodium की presence में reaction होगी and we will take यह two molecules of Alkyl Helight तो होगा क्या? देखें Reaction होगी dry ether की presence में और इस reaction में Alkyne form होगे CH3CH3 जुड़ जाएगा plus 2NaBr निकल जाएगा यहां से 2NaBr निकल जाएगा और CH3CH3 means यह दोनों मिलके Alkyne form करेंगी यह हो गई Woods reaction next है fatigue reaction पिटिक रेक्शन में हम एक Arryl Helight को ट्रीट करते हैं Sodium की साथ in the presence of dry ether देखिए हमें क्या form होगा हमने यहां पे Alkyl Helight लिया था but fatigue reaction में Arryl Helight लेंगे देखिए यह लिया हमने Arryl Helight Tromobenzene दो molecules लेंगे इसके reaction होगी Sodium की साथ in the presence of dry ether तो हमें फॉर्म होगा Biphenyl This is Biphenyl ठीक है और 2-NA-BR निकल जाएगी जैसे इसमें निकला था ठीक है आपको याद क्या रखना है नहीं याद रखी कि जो वोट्स reaction है उसमें हम Alkyl Helight की reaction कराएंगे Sodium और Ether के साथ और Phytic reaction में Alkyl Helight की reaction कराएंगे Sodium और Dry Ether के साथ बस इतना सा change है और next है वोट्स Phytic reaction जो वोट्स Phytic reaction है आप नाम देखी नाम में क्या निकल रहे वोट्स Phytic reaction means हमने क्या देखा था जो वोट्स reaction है उसमें Alkyl Helight लिया Phytic reaction में Alkyl Helight लिया तो वोट्स Phytic में हम दोनों लेंगे दोनों की reaction कराएंगे sodium के साथ in the presence of dry ether देखे एक हमने Alkyl Helight लिया प्लस एक Alkyl Helight लिया ठीक है और reaction है sodium के साथ in the presence of dry ether तो क्या मिलेगा आप देख लीजे इन समें 2NAPR निकला इसमें 2NAPR निकल जाएगा और इस पंदीन से CS3 लग जाएगा means हमें क्या मिलेगा हमें मिलेगा टॉलीन यह है टॉलीन ठीक है प्लस 2NAPR निकल जाएगा तो इन तीनों reactions को हम कैसे याद रखेंगे देखे इन तीनों reactions में हमने sodium के साथ reaction कराए in the presence of dry ether बस फर्क कहां पे था हमने बोट्स में alkyl halide लिया फिटिग में alkyl halide लिया और बोट्स फिटिग में alkyl and alkyl halide दोनों लिया बस इतना सा minute change है आप यह जीज़ जयाद रखें तो यह तीनों reactions आपको easily याद हो जाएगी और काफी important है कई बार पूछी लेगी है ठीक है अब next reaction देखते है Swartz reaction and Finkelstein reaction fourth reaction है Swartz reaction Swartz reaction में हम alkyl halide की reaction कराते है AGF के साथ, HG2F2 के साथ या पर COF3 देखे reaction एक alkyl halide लेते हैं इसके reaction हम कराते है AGF के साथ ठीक है इस reaction को हम basically fluorination भी बोलते है because इस reaction से हम alkyl fluorides बनाते हैं इसके reaction AGF के साथ कराएंगे तो हमें मिलेगा CH3F alkyl fluoride हमें फॉर्म हुआ और AGBR निकल जाएगा silver bromide ठीक है यह होती है Swartz reaction and AGF की जगह आप reaction करा सकते हैं HG2 F2 के साथ या फिर CO F3 के साथ ठीक है इस reaction है Finkelstein reaction इस reaction में हम एक alkyl halide को treat करते है NAI in the presence of acetone जिससे हमें alkyl iodides फॉर्म होते हैं देखिए एक alkyl halide हमने लिया इसकी रियाश्य होगी NAI के साथ in the presence of acetone तो हमें फॉर्म होंगे alkyl iodides देखिए CH3-1 alkyl iodides हमें मिले और NaBr निकल जाएगा इसमें भी स्वार्ड रियाक्शन में alkyl halide की रियाक्शन एजियत के साथ हुई तो हमें alkyl fluorides मिले तीक है और फिंकल सीन रियाक्शन में रियाक्शन होंगी NAI in the presence of acetone जिससे हमें alkyl iodides फॉर्म होंगे और इन दोनों रियाक्शन को याद करने की सिंपल सी ट्रिक है देखे फिंकल नाई स्वार्ग में फ्लाई फिंकल नाई बनला फिंकल सीन रियाक्शन है वो NAI acetone की presence में होगी और जो स्वार्ड में स्वार्ड रियाक्शन है वो फ्लाई FF से याद रखे फ्लोरिनेशन होगा एलकाई फ्लोराईट स्वार्ग होगी सिंपल से ट्रिक है अगर आप याद रखेंगे तो आप यह दोनों रियाक्शन अच्छे से मैमोराईज कर सकेंगे माईनिम से रिफ्रेंस से याद रखेंगा नेक्स गेखते हैं साथ याद होगी नेक्स हमने स्वार्ड जाओं तीनों रियाक्शन अच्छे से रियाक्शन है क्योंकि काफी similarities हैं इन कुछ reactions में, तो देखते हैं, तो यह जो तीनों reaction है, इन तीनों reaction में एक चीज कॉमन है, इन तीनों reaction से हम hallo arines prepare करेंगे, ठीक है, और एक चीज, जो यह तीनों reaction है, इनको हम disonium salts के साथ करेंगे, ठीक है, यह चीज कॉमन है, अब आप यह चीज देख कि disonium salts prepare कैसे करेंगे, ठीक है, तो देखें, disonium salts prepare करने के लिए हम amine लेते है, amine लिया, ठीक है, और इसकी reaction कराएंगे, HNO2 के साथ, in the presence of HCl, at 0 to 5 degrees Celsius temperature, ठीक है, तो हमें मिलेगा, benzene disonium chloride, देखेंगे, यह होता है, benzene disonium salt, means benzene disonium fluoride, okay, and water के दो molecules निकल राएंगे, ठीक है, तो इन तीनों reactions में, हम benzene disonium salt की reaction कराएंगे, इनके reagents के साथ, जो भी होते हैं, देखें, तो पहले हम देखेंगे, sand mayor reaction और gay demand reaction, क्योंकि इन दोनों reaction में काफी similarities हैं, देखें, बेंजी disonium chloride लिया हमने, ठीक है, तो वोगा क्या, जो sand mayor reaction है न, उसमें हम reagent लेते हैं, CuCl in the presence of HCl, ठीक है, और gay demand reaction में हम लेते हैं, Cu in the presence of HCl, ठीक है, ये चीज़ है, आपको confused बेहिकुल नहीं होना है, देखें, जो sand mayor reaction है, उसमें copper chloride लेते हैं, in the presence of HCl, ठीक है, और catamide reaction में सिर्फ copper लेते हैं, in the presence of HCl, ठीक है, तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा chloro benzene, ठीक है, यहाँ से भी हमें मिलेगा chloro benzene, plus M2 बाहर निकल जाएगी, ठीक है, तो बस याद रखें, sand mayor reaction और catamide reaction में, benzene, disonium, chloride की reaction होगी, और हमें chloro benzene form होगा, यहाँ पे हम cubr भी ले सकते हैं, in the presence of HCl, यहाँ पे हम ले सकते हैं, br in the presence of Hdr, ठीक है, यह चीज़ confuse नहीं होनें, आपको, cucl in the presence of HCl, या फिर cubr in the presence of HCl, यह हम लेते हैं, sand mayor reaction में, और catamide reaction में, cu in the presence of HCl, mdr in the presence of HBr, ठीक, वो होती है, catamide reaction, next है, bar shaman reaction, देखें, यह reaction ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, catamide reaction में, बस छोटा सा डिफरेंस है, इसमें हम amine की reaction कराएंगे, पहले NaNO2 और HBF4 के साथ, NaNO2 in the presence of HBF4, ठीक है, तो reaction हम कराएंगे, तो हमें देखें क्या form होगा, हमें form होगा, N2 plus BF4 minus, हमें मिला benzine disonium tetrafluoroborate, ठीक है, यह होता है, benzine disonium tetrafluoroborate, ठीक है, अब further हम इसको heat करेंगे, तो हमें मिलेगा यहां से, fluorobenzine plus BF3 निकल जाएगा, एंद N2 भी निकल जाएगा, ठीक है, यह है, बाल स्यमें रियाक्शन, इतना difference है इसमें, amine की reaction पहले हम यह कराएंगे, तो हमें form होगा, benzine disonium tetrafluoroborate, पिर इसको heat करेंगे, जिससे हमें fluorobenzine मिलेगा, ठीक है, इससे हम fluorobenzine बनाते हैं, बाल स्यमें रियाक्शन से, और स्यमें रियाक्शन गयादमान इसे, fluorobenzine, fluorobenzine, यह बनाएगे, ठीक है, next process है, doubt process, यह process बहुत important ही, कई बार बोड में कुछी लिए, सो देखिए, जो doubt process है, इसकी रियाक्शन होगी गlorobenzine के साथ, देखिए, गlorobenzine लिया, ठीक है, इसकी रियाक्शन होगी NaOH के साथ, दो molecules लेंगी NaOH के साथ, ठीक है, और कुछ conditions भी है, 623 carbon temperature होना चाहिए, और 300 atmospheric pressure होना चाहिए, ठीक है, तो होगा क्या, हमें मिलेगा sodium phenoxide, हमें मिलेगा sodium phenoxide, जो रियाक्शन होगी NaOH के साथ, इन conditions पे, तो हमें मिलेगा sodium phenoxide, जो जो doubt process है, इसकी में previous वीडियो में, पूरी detail में मेक्यालेजन पने बताई है, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं, तो sodium phenoxide मिला, इसका हम further acidification कराएंगी, ठीक है, HCL के साथ रियाश्य होगी, acidification, तो हमें मिलेगा phenol, और यहां से NaCl निकल जाएगा, ठीक है, doubt process, यह जो process है, इससे हम phenol prepare करते हैं, यह commercial market है, large scale पे manufacture करते हैं, ठीक है, phenol को, phenol, काफ़ important reaction है, पूछी भी गए बोट्स में, ठीक है, and next है, friedel craft reaction, the very most important reaction, यह बहुत important reaction है, कई बार पूछी गई है, जो friedel craft reaction है, यह हम दो तरीके से करते हैं, first है, friedel craft alkylation, and second, friedel craft acylation, दोनों की reaction देखते हैं, डीटेल में, friedel craft alkylation, यह जो friedel craft alkylation है, इसमें, chloro benzene की reaction होगी, एक alkyl chloride के साथ, ठीक है, दो molecules लेंगे, chloro benzene के, दो molecules लेंगे इसके, और reaction होगी, in the presence of anhydrous, alkyl3, यह important बात है, ठीक है, जो फिलर craft reaction है, इसमें, जो reaction होगी, वो alkydrous alkyl3 की presence में होगी, तो देखिए, हमें यहां से मिलेगा, यह मिलेगा हमें, यह है, और्थो क्लोरो टॉली, और्थो क्लोरो टॉली, ठीक है, और एक product हमें फॉर्म होगा, CL, CHC, यह है, पैरा क्लोरो टॉली, ठीक है, दो products फॉर्म होगे, एक होगा major और एक होगा minor, यह जो पैरा वाला है, यह है major product, ठीक है, और यह जो और्थो वाला है, यह है minor product, ठीक है, काफी सिंपल है, टॉरो बेंदिंग की reaction, प्रीडिल क्राफ्ट alkylation में होगी, CH3-CL के साथ, इस reaction में थोड़ा सा चींज है, लोलो बें नहीं लिया, दो molecule, उसलिए इसके, जो reaction होगी, वो acetyl fluoride के साथ होगी, CH3-CO-Cl, यह है acetyl fluoride, ठीक है, ठीक है, प्लोरो बेंदिंग की reaction होगी, acetyl fluoride के साथ, in the presence of anhydrous, ANCN3, तो हमें मिलेगा, यह, और्थो-क्लोरो-ेसिटो-फिनोल, ठीक है, यह होगा हमारा minor product, ठीक है, एक product और बनेगा देखिए, यह होगा हमारा minor product, यह है, पैरा-क्लोरो-ेसिटो-फिनोल, ठीक है, यह जीज़ ज्याद रखिए, जो फ्रीटल क्राफ्ट reaction है, दो रियक्शन होगी, जो फ्रीटल क्राफ्ट एल्काइलेशन है, उसमें CH3-CL के साथ रियक्शन होगी, और फ्रीटल क्राफ्ट एल्काइलेशन में, एसितिल क्लोराइल, यानि CH3-C-O-C-L के साथ रियक्शन होगी, यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और यह सारी रियक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, हैलो एल्टींस एंड हैलो रिंस के चैप्टर की, ठीकर्स तो आइ होब आच कर विए पॉट चालागा होगा, यह अप्यू शब्सक्राइब मैं चालागा शब्सक्राइब मैं चालागा होगा,